Hello and welcome to the management classes. आज इस video में हम लोग Hicks concept of consumer surplus को डिस्कस करेंगे। देखिए, मार्शल का जो कंसेप्ट है consumer surplus का, वो हम पहले एक video में डिस्कस कर चुके हैं। मार्शल ने मार्शल ने अपने consumer surplus के अंदर कार्डिनल यूटिलिटी का यूज किया था, जिसकी वजह से उसके मेजरमेंट में काफी डिफिकल्टीज आई। इसलिए जे आर हिक्स ने एक अपना नया कंसेप्ट को फॉर्मुलेट किया, जिससे उन्होंने consumer surplus को कैलकुलेट किया। उनके वर्ड्स में अगर हम कहें तो वो कहते हैं कि the best way of looking at the consumer surplus is to regard as a means of expressing the gain to consumer as a result of fall in prices, of course in terms of money supply. वो कहते हैं, जो मैंने पढ़ा उसका तात्पर्य क्या है, उसका मीनिंग क्या है, वो कहते हैं कि consumer surplus को आप दूसरी तरह से देखिए। आप ये देखिए कि प्राइस, किसी कमोडिटी के प्राइस गिरने से किसी व्यक्ति को या कंज्यूमर को कितना फायदा हुआ। वो पहले एक प्रोडक्ट दस रुपए का खरीदता था, अब वो मार्केट गया, उसको वही प्रोडक्ट आठ का मिल गया, तो इसका मतलब उसको दो रुपया बचा। ये consumer surplus है। वहां वो क्या कहते थे, मार्शल मार्शल कहते थे कि उसने कितना प्लान किया कि वो पे करेगा और कितना एक्चुअल में पे किया, उसका डिफरेंस है। ये कहते हैं कि जो प्राइस के गिरने पर बचत होती है वो consumer surplus कहलाती है। ठीक है, और इस surplus से आदमी क्या कर सकता है, वो जो क्वांटिटी खरीद रहा है, जो पहले वो दस की खरीदता था, अब आठ की मिल गई तो वो बारह की, आठ की यानी दो की और खरीद ले, अब उसको ज्यादा की मिलेगी। जितनी क्वांटिटी लेता था उसको तो आठ में मिल गई, दो की और ले सकता है, या इन दो से वो कोई अदर कमोडिटी खरीद सकता है, कुछ और ले सकता है, यानी कुल मिला के उसकी जो मनी इनकम है वो बढ़ गई। अब वो पहले से बेटर ऑफ है, है ना। तो बेटर ऑफ किस वजह से है? क्योंकि उसको consumer surplus मिला प्राइस गिरने की वजह से। और इसी गेन को आ, आ, हिक्स ने consumer surplus किया है, कहा है। हिक्स ने अपने consumer surplus के कंसेप्ट को आ, बताने के लिए, एक्सप्लेन करने के लिए इनडिफरेंस कर्व्स का इस्तेमाल किया है। इनडिफरेंस कर्व हमने पहले पढ़ चुके हैं क्या होता है, मैं उसको मैं नहीं बताने जा रहा हूं। अगर इंडिफरेंस कर्व में थोड़ा कंफ्यूजन है तो पीछे जाकर एक video है इसकी कंज्यूमर इंडिफरेंस कर्व की, उसको देख लीजिए।
उसके जरिए हिक्स ने अपने consumer surplus को बताया है। consumer surplus को इंडिफरेंस कर्व बताने में उन्होंने, हिक्स ने कहा है कि यहां पर दो एक ऐसे इफेक्ट्स हैं जो सामने आएंगे जब किसी प्रोडक्ट के प्राइस गिरेंगे। पहली बात जो मैंने बताया कि वो आदमी या तो सेम क्वांटिटी खरीद सकता है कम प्राइस में, जो क्वांटिटी मान लीजिए वन केजी लेता था, वन केजी लेता था पहले वो, या तो वो सेम क्वांटिटी ले सकता है और पैसा बचा सकता है, ये बचा ले वो, बेटर ऑफ है वो, या वो अब आठ का ले एक किलो और प्लस टू रुपीस का और बढ़ा ले इसके अंदर, यानी उतने ही पैसे में या तो वो क्वांटिटी अब ज्यादा ले सकता है या वो वही क्वांटिटी ले और पैसा बचा सकता है कम पैसों में। यानी दोनों केसेस में उसकी जो रियल इनकम है वो बढ़ रही है। देखते हैं फिगर में किस तरीके से ये इंडिफरेंस कर्व से काम करता है। इसके एक्स एक्सिस पर हम कमोडिटी ले लेते हैं, कोई भी कमोडिटी ले लीजिए, मान लीजिए हमने एक्स ली है और यहां उसकी मनी इनकम ले लेते हैं, उसके पास जितना पैसा है ये हमने यहां ले लिया। अब जाहिर है हम उसका एक वो उसके पास ये पैसे हैं, मान लीजिए ये पैसे हैं उसके पास, R, R amount of money है। अब जाहिर है आर अमाउंट ऑफ मनी में वो यहां कोई भी क्वांटिटी ऑफ कमोडिटी एक्स ले सकता है। उसने अपना इंडिफरेंस कर्व देखा और उस इंडिफरेंस कर्व पे थोड़ा स्ट्रेट बन गया इधर से, उसने इंडिफरेंस कर्व लिया। अब देखिए उसके पास यहां आर यहां से ओरिजिन हो रहा है, इसका मतलब जब उसके पास O R amount of money है तो वो बिल्कुल कमोडिटी नहीं खरीदी है उसने। अब अज्यूम करिए कि उस व्यक्ति को, इस कंज्यूमर को मार्केट प्राइस नहीं पता है, अब वो अपनी प्लान कर रहा है, ठीक है, अभी उसको प्राइस नहीं पता, उनने प्लान किया अपना। अब वो इंडिफरेंस कर्व पर अपनी ऑर्डिनल यूटिलिटी से प्लान कर रहा है कि साहब वो अब अगर इतनी क्वांटिटी लेना चाह रहा है तो इतना अमाउंट पे करेगा, इतनी लेना चाह रहा है, इतनी क्वांटिटी लेना चाह रहा है तो ये अमाउंट पे करेगा, ये अमाउंट पे करेगा। सपोज कर लीजिए उसने ये क्वांटिटी सेलेक्ट की, इसको हमने मान लिया टी, ठीक है। अब मैं बाकी जो मैंने आइडिया देने के लिए दिए हैं वो मैं सब मिटाए देता हूं।
उस व्यक्ति ने सपोज कर लीजिए कहा कि मैं ओटी अमाउंट ऑफ प्रोडक्ट खरीदूंगा, तो उसको कितना पे करना होगा, इतना अमाउंट वो पे करेगा। मान लीजिए ई हमने इसको नाम दे दिया। अब वो ओटी अमाउंट ऑफ प्रोडक्ट खरीदना चाह रहा है और आरई अमाउंट ऑफ इनकम या मनी सेक्रीफाइस करने के लिए तैयार है वो, ठीक है। अभी उसको प्राइस नहीं पता है, ठीक है। अब मान लीजिए ये चीज क्लियर हुई, उसको प्राइस नहीं पता थे, उसने अपने देखिए इस इंडिफरेंस कर्व पर कोई भी कॉम्बिनेशन हम लेंगे वो उसको इक्वल सेटिस्फैक्शन देगा, ये पढ़ा हमने पहले। तो मान लीजिए वो यहां पर इस जगह पर आकर सेलेक्ट कर लेता है, पी मान लीजिए इसको, पी पॉइंट वो सेलेक्ट करता है इंडिफरेंस कर्व के ऊपर जहां ओटी अमाउंट ऑफ कमोडिटी लेगा और आरई अमाउंट ऑफ मनी पे करेगा। अब भी उसके पास ओई अमाउंट ऑफ मनी है, उसी के पास है। अब मान लीजिए वो जब मार्केट पहुंचता है तो उसको प्राइस पता चल जाते हैं। जब उसको प्राइस पता चलते हैं तो जाहिर हम उसकी बजट लाइन बनाएंगे। बजट लाइन उसके पास आर अमाउंट है ना, ऑफ मनी है, तो जाहिर है बजट लाइन उसकी आर से इनिशिएट होगी। कलर दूसरा ले लूं ताकि थोड़ा समझना आसान हो। अब मान लीजिए ये उसकी बजट लाइन बन गई, इसको हम नाम दे लेते हैं आर एल। आर एल उसकी बजट लाइन है। अब देखिए जब बजट लाइन उसकी बन गई तो वो उस इंडिफरेंस कर्व पे तो नहीं आ रही है पहले वाले, अब उसकी बजट लाइन के हिसाब से उसका इंडिफरेंस कर्व ऊपर आ जाएगा। अब मान लीजिए अब उस, उसका उसको चाहिए कितनी थी कमोडिटी, तो उसको ओटी लेनी है ना, ओटी लेनी है, तो अब उसका इंडिफरेंस कर्व जो होगा वो इसी अमाउंट के ऊपर आएगा। ये, ये हमारा आईसी वन था, ये हमारा आईसी टू हो गया। अब ये इंडिफरेंस कर्व टू हो गया और ये एन पॉइंट जो निकल कर आया ये बेसिकली इक्विलिब्रियम पॉइंट है। इस इक्विलिब्रियम पॉइंट पर वो अपना चूज कर रहा है और अब अमाउंट उसने कितना पे किया, ये लाइन खींची मैंने आर एफ, समझ रहे हैं बात को। अब उसने आर एफ पेमेंट किया और ओटी अमाउंट उसको मिल गया, ये उसका इक्विलिब्रियम पॉइंट है। जब वो मार्केट पहुंचा और उसे प्राइस पता चले, अब हुआ क्या, वो जब घर से चला था अपने इस इंडिफरेंस कर्व के हिसाब से लगा करके मुझे ये भी सेटिस्फेक्शन मिलेगा, ये भी सेटिस्फेक्शन मिलेगा, तो उसने कितना सोचा था आर ई अमाउंट सेक्रीफाइस करने के लिए।
ठीक है, लेकिन जब वो मार्केट पहुंचा उसे प्राइस पता चले तो उस वक्त प्राइस घट चुके थे। उसे कितने प्राइस मिले? आर एफ। ठीक है, अब उसके पास बच क्या रहा है? एफ ई। यानी जाहिर है उसके पास टोटल सरप्लस तो ये है, लेकिन सिर्फ उन दोनों आ, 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 को कंपेयर हम करें कि जितना वो मानकर चला था, जितना वो सेक्रीफाइस करने को तैयार था और जो उसने पे किया उसमें एफ ई का डिफरेंस आ रहा है। तो जाहिर है ये उसने पे किया और ये उसका consumer surplus निकलकर आ गया। तो यहां पर बेसिकली जो हिक्स ने अपने कंसेप्ट को लिया है, हिक्स ने अपने कंसेप्ट को यही बताया है कि जो consumer surplus होता है वो प्राइस के गिरने से जो हमें गेन होता है वो consumer surplus होता है। यहां प्राइस कम हुई उसके, ये माना था, लेकिन ये प्राइस है, इस वजह से यहां पर इन दोनों के बीच का जितना डिफरेंस होगा वो consumer surplus कहलाता है। इसी तरीके से हिक्स ने इस इंडिफरेंस कर्व टेक्निक को यूज करके अपने consumer surplus को बताया। दो बातें, पहली चीज ये कि यहां पर हिक्स ने अज्यूम नहीं किया कि जो मेजरमेंट ऑफ यूटिलिटी है आ, वो कार्डिनल है, यानी कार्डिनल मेजरमेंट ऑफ यूटिलिटी को अज्यूम नहीं किया। एक तो ये। दूसरी चीज ये, उसने ये भी आ, आ, हिक्स ने इस बात को भी अज्यूम नहीं किया कि जो हमारी मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ मनी है वो कांस्टेंट है। हिक्स ने ये दोनों डाउटफुल अजम्पशंस लिए थे, यानी जो मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ मनी थी उसको कांस्टेंट अज्यूम किया था और कार्डिनल यूटिलिटी मेजरमेंट को लिया था। तो ये दोनों चीजें हिक्स ने नहीं ली हैं, बिना इनके अज्यूम किए ये consumer surplus को कैलकुलेट किया है। इस वजह से जो हिक्स का मेथड है ये आ, मार्शल से सुपीरियर माना जाता है, क्योंकि पहले वाला मार्शल वाला बेसिकली क्रिटिसाइज ही इस बेस पे किया गया था कि इसके अंदर कार्डिनल यूटिलिटी का यूज किया जा रहा है। हिक्स ने उसको हटा दिया, हिक्स ने उसमें ऑर्डिनल यूटिलिटी को यूज किया और एक नया तरीका और एक नया कंसेप्ट consumer surplus को कैलकुलेट करने का बता दिया। ठीक है, तो इसीलिए जो ये हमारा हिक्स का consumer surplus है ये काफी ज्यादा पॉपुलर हुआ। ठीक है, तो मुझे उम्मीद है कि ये सब समझ में आया होगा। कोई प्रॉब्लम हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much.